Guys once again welcome to my channel the study target. आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Profit Loss के पार्ट नंबर एट की। यहाँ पे हम लोग देखेंगे mixture पे जितने भी क्वेश्चन आते हैं, जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं, उन सबको यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे आप लोग कुछ, आप लोगों को कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेगा जो देखने में मजा आ जाएगा। और mixture चैप्टर तो मैं बाद में ऑलरेडी इसको पूरी तरह से कवर कराऊंगा। तो पहले यहाँ पे हम लोग समझते हैं कि कॉन्सेप्ट क्या होता है, उसके बाद क्वेश्चन को यहाँ पे देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन आपके Profit Loss में बनते हैं mixture पे। और अगर ये वीडियो अगर आपको पसंद आएगी तो आप लाइक करिएगा और एक thanks का कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है। यहाँ पे देखिए जो mixture पे आधारित प्रश्न होते हैं, तो एक चीज बस आप एक चीज ध्यान दीजिए कि अगर आप कभी भी परसेंटेज में दिया हो या किसी भी चीज में दिया हो, अगर ये प्रॉफिट है, है ना, प्रॉफिट हो गया या लॉस हो गया, यानी अगर यहाँ प्रॉफिट होगा तो आपको यहाँ भी प्रॉफिट लिखा होगा, ठीक है, या लॉस लिखा होगा तो लॉस लिखा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो आएगा, एक चीज ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो वैल्यू आती है हमेशा वो भी क्या होगी, प्रॉफिट होगी। इसका मतलब ये हो गया कि अगर यहाँ प्रॉफिट तो यहाँ प्रॉफिट, फिर यहाँ प्रॉफिट लेना है, ठीक है। और अगर आपने यहाँ लॉस लिया है, यहाँ लॉस लिया है, तो यहाँ भी आपको लॉस लेना है। एक चीज ध्यान दीजिएगा, जैसे मान लीजिए टेन लिखा हुआ है, दस परसेंट का प्रॉफिट हो गया और इधर आठ परसेंट का प्रॉफिट हो गया, तो हमेशा यहाँ पे जो प्रॉफिट या लॉस की वैल्यू रहेगी वो हमेशा टेन परसेंट या एट परसेंट के बीच में ही रहेगी, उससे कम या उससे ज़्यादा नहीं रहेगी, यानी लगभग नाइन परसेंट हो सकती है, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन में रहेगा तो आप समझ जाइएगा कि यहाँ पे mixture ही लगने वाला है। अदरवाइज अगर दोनों का प्रॉफिट दिया हो, दो वस्तुएं हैं, दोनों को मिलाना है और दोनों पे प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, तो आप क्या करिएगा, अगर दोनों को प्रॉफिट रखिएगा तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट दिया रहेगा। अगर मान लीजिए यहाँ पे लॉस दिया है तो उसको प्रॉफिट में कन्वर्ट करके रखिएगा। अब देखिए इससे फायदा क्या होगा कि अगर मान लीजिए ये डेटा आपने अरेंज कर दिया, तो अब यहाँ पे जब इसमें से इसको जब आप माइनस करेंगे, यानी नाइन माइनस एट करेंगे, तो आपको कुछ इधर मिलेगा, ठीक है। और इसमें से जब इसको माइनस करेंगे, यानी टेन माइनस नाइन करेंगे, यानी बड़े में से छोटे को माइनस करेंगे, तो आपको यहाँ भी कितना मिलेगा, वन मिलेगा। ये बस मैं एग्जाम्पल के लिए ले रहा हूँ। तो इन दोनों का रेशियो हमें पता चल जाएगा और जो ये रेशियो पता चलेगा, ठीक है, सीपी, यहाँ पे जो रेशियो हमें पता चलेगा, ये ध्यान दीजिएगा कि ये सीपी नंबर टू होगा, यानी पहले वाले प्रोडक्ट का सीपी होगा, और ये सीपी नंबर वन होगा, ठीक है। तो इसको नोट करिएगा कि अगर Profit Loss लेकर के हम लोग सॉल्व करते हैं तो हमें जो रेशियो मिलता है सीपी का मिलता है, ठीक है। अब दूसरी चीज कि अगर आप इधर पहले वाले का कास्ट प्राइस लेके चल रहे हैं और इधर दूसरे का कास्ट प्राइस, तो यहाँ बीच में जो होगा वो mixture का कास्ट प्राइस होगा, ठीक है। mixture का मतलब अगर ये दस रुपए किलो है, ये आठ रुपए किलो है, तो ये नौ रुपए किलो होगा। तो जब इसको आप यहाँ पे माइनस करेंगे कुछ मिलेगा, और यहाँ पे जब माइनस करेंगे कुछ मिलेगा, तो जो ये मिलेगा, ठीक है, वो क्या मिलेगा, जो यहाँ पे मिलेगा वो क्या मिलेगा, क्वांटिटी, ठीक है, क्वांटिटी, यानी पहले वाला कितने किलो है यानी पहले वाला सामान जितना भी हमने खरीदा है उसकी क्वांटिटी कितनी है, दूसरे वाले का सामान जो मैंने खरीदा है उसकी क्वांटिटी कितनी है, तो यहाँ पे क्वांटिटी का रेशियो मिलता है अगर हम लोग सीपी लेके चलते हैं, ठीक है। उसके बाद जो तीसरा आता है कि अगर मान लीजिए कोई चीज़ है उसका स्पीड दे दिया है और यहाँ भी क्या दे दिया, स्पीड दे दिया, मान लीजिए 10 किलोमीटर पर आवर दे दिया और यहाँ पे इसको 8 किलोमीटर पर आवर दे दिया, तो यहाँ पे जो एवरेज स्पीड आएगी, ठीक है, वो भी क्या होनी चाहिए, स्पीड होनी चाहिए। अब यहाँ पे जब माइनस करेंगे, इसमें से इसको जब माइनस करेंगे तो यहाँ जो रेशियो मिलेगा वो टाइम का मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे जो रेशियो मिलेगा वो किसको मिलेगा, टाइम का मिलेगा। इसके लिए देखिए मैं अलग से mixture का एक वीडियो बनाऊंगा, यहाँ पे बस इन चीज़ों का आप ध्यान रखिए, आपका आराम से क्वेश्चन हो जाएगा Profit Loss का। तो चलिए ठीक है, अब सीधे क्वेश्चन पे आते हैं, वहीं पे देखते हैं। देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, शुद्ध दूध के क्रय मूल्य पर नमूना दूध बेचकर, है ना, 10% लाभ प्राप्त करने के लिए 50 किग्रा शुद्ध दूध में कितना पानी की मात्रा मिलानी होगी, आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो देखिए शुद्ध दूध के क्रय मूल्य पर नमूना दूध बेचकर, नमूना का मतलब ये हो गया कि जिसमें पानी मिला हुआ दूध हो तो उसको बेच करके, अब देखिए जो शुद्ध दूध है उसी के क्रय मूल्य पे ही हमको इसको बेचना है, ठीक है। तो एक चीज समझिए कि हमारे पास इधर हो गया मिल्क और इधर क्या हो गया पानी, ठीक है। अब मिल्क मान लीजिए खरीदा, अब एक चीज ध्यान दीजिएगा इस तरह के क्वेश्चन में, अब जैसे मिल्क का हम लोग यहाँ पे सीपी लेंगे तो हम लोग पानी का भी सीपी लेंगे और यहाँ पे भी हम लोग सीपी लेंगे, ठीक है। तो हमें जो रेशियो मिलेगा वो किसका मिलेगा, क्वांटिटी का मिलेगा। तो हम लोग क्या करें, पहले इसको देखें शुद्ध दूध के क्रय मूल्य में, तो शुद्ध दूध का हमें क्रय मूल्य नहीं पता है, तो आप इसके लिए देखिए सीधा सा अप्रोच है कि अगर यहाँ पे 10% लाभ लिखा है या 10% हानि लिखा है तो 10% लाभ होगा तो आप सीधे सीधे एक सौ दस रुपये बोलेंगे। तो आप सीपी किसको लेके चलेंगे, एक सौ दस रुपये मान के चलेंगे कि एक सौ दस रुपये किलो क्या है, दूध है, ठीक है। और पानी कितने रुपए किलो मिलता है, जीरो रुपए किलो। इतना बात क्लियर है। अब उसके बाद यहाँ पे जो एवरेज की बात करेगा तो अब ये बोल रहा है कि शुद्ध दूध के क्रय मूल्य पर ही उसको बेचना है, यानी इन दोनों को मिला दिया, मिलाने के बाद जो mixture हुआ उसको किस पे बेचना है, शुद्ध दूध का जो मूल्य है उतने पे ही बेचना है। तो हमें तो ये पता है ना कि हमने क्या किया था, एक सौ दस रुपये में खरीदा था, अब हमको बेचना एक सौ दस में है। ध्यान से समझिए, बेचना कितने में है, एक सौ दस में ही, क्योंकि हमने पहले से ही मान लिया है कि एक सौ दस में हमने खरीदा है। तो ये बोल रहा है कि जितने में आपने खरीदा था उतने पे ही उसको बेचना है, ठीक है। तो आप एक सौ दस रुपये लीटर खरीदे हैं तो एक सौ दस रुपये लीटर में ही बेचेंगे। तो यहाँ पे हमको रखना क्या है, यहाँ पे तो हमको सीपी रखना है और ये एसपी दिया हुआ है, तो आपको सीपी पहले निकालना पड़ेगा। तो मैंने इसके लिए फार्मूला बताया था CP into M F equal to S P. तो अब देखें सीपी हमें निकालना है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर कह रहा है कि दस परसेंट का लाभ है तो मतलब एक सौ दस बटे हंड्रेड हो जाएगा, और एक्स एस पी कितना है, एक सौ दस में ही तो उसको बेचना है, क्योंकि एक सौ दस में खरीदा है तो एक सौ दस में बेचना है। तो देखिए इससे कट गया तो सीपी कितना हो गया हंड्रेड, ठीक है। इसीलिए मैंने बोला था कि अगर यहाँ पे दस परसेंट लाभ बोले तो आप 110 लीजिए, 10 परसेंट हानि बोले तो आप 90 लीजिए, तो यहाँ वाला जो सीपी आएगा ना वो 100 ही आएगा हर कंडीशन में, क्योंकि अगर लॉस होता तो 90 अपॉन हंड्रेड लिखते और यहाँ पे भी 90 लिखते, कट जाता तो 100 ही तो आता, तो ये फायदा हो जाएगा आपको, ठीक है। अब देखिए सब सीपी हो गया, ठीक है ना। तो अब इसको जब इसमें से माइनस करेंगे तो यहाँ मिल जाएगा 100। अब यहाँ से इसको माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा 10। तो अब यहाँ पे देखें जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा तो कितना हो जाएगा टेन रेशियो वन। तो ये हो गया क्वांटिटी का रेशियो, यानी जो मिल्क है वो 10 यूनिट है और जो पानी है वो एक यूनिट है। अब बोल रहा है 50 किग्रा में कितना, तो देखिए 10 यूनिट में, 10 यूनिट में आप क्या कर रहे हैं, एक किलो पानी मिला रहे हैं, ठीक है। 10 यूनिट है, अगर यहाँ पे 10 यूनिट दूध है तो इसमें पानी कितना है, एक के जी है, इसका मतलब सीधे सीधे यही समझ में आ रहा है। तो 50 यूनिट है, यानी 50 के जी अगर ये हो जाता है तो आपको कितना पानी मिलाना पड़ेगा, 5 के जी। तो ऑप्शन नंबर टू आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आई होप इस वीडियो में मैंने, इस वाले क्वेश्चन में मैंने पूरा एकदम डिटेल बहुत अच्छे से समझाया है। आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। आगे वाले क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग होने वाले हैं क्योंकि आपको ये पूरा समझ में आ चुका है। अगर समझ में आया है तो एक लाइक। एक पंसारी साठ रुपए प्रति किग्रा वाली चाय पैंसठ रुपए प्रति किग्रा वाली चाय को किस अनुपात में मिलाए कि मिश्रण इतने में हो जाए। देखिए वही चीज है, सीधे सीधे यहाँ पे क्या है, पहले वाले का साठ रुपए पर केजी है, सीपी दिया है, दूसरे वाले का पैंसठ दिया है। तो यहाँ पे जो देखिए आया हुआ है कि ताकि मिश्रण को इतने रुपए पर किग्रा के हिसाब से बेचने पर, तो 68.20 पर किग्रा के हिसाब से बेचने पर उसे 10% का लाभ हो, ताकि मिश्रण को इतना रुपया पर किग्रा के भाव से बेचने पर उसे 10% का लाभ हो, ये बोला हुआ है। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिए, यहाँ पे एक चीज़ अगर यहाँ पे अड़सठ दशमलव टू जीरो लिख देंगे तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि ए तो सीपी है और ए भी सीपी है और आपने यहाँ पे एसपी लिख दिया है, तो आपको यहाँ की सीपी निकालनी पड़ेगी, ठीक है। और ऐसे भी आप देख रहे हैं कि साठ और पैंसठ के रेंज में नहीं आ रहा है, तो जाहिर सी बात है नहीं होगा, तो आप इसके लिए सीपी आपको निकालना पड़ेगा। तो आप कैसे निकालेंगे, सीधे सीधे CP into multiplying factor equal to SP. तो एसपी हो गया आपका sixty eight point two zero, CP आपको निकालना है, दस परसेंट का लाभ है ना, यानी one one zero upon hundred हो जाएगा। अब इस हंड्रेड का इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, उधर से पॉइंट हट जाएगा, तो six eight two zero upon one one zero, zero से जीरो कट गया, यानी ये कितना आ गया सिक्सटी टू। तो यहाँ पे आपको क्या रखना पड़ेगा सिक्सटी टू, क्योंकि ये हो जाएगा mixture का सीपी, ठीक है। अब सिक्सटी टू हो गया, देख लीजिए साठ और पैंसठ के बीच में आ रहा है, तो पैंसठ में से बासठ चला जाएगा, थ्री मिल जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा टू आ जाएगा, तो थ्री रेशियो टू हो गया। और सीपी का जब होता है तो एक क्वांटिटी का रेशियो देता है, तो थ्री यूनिट और टू यूनिट हो गया। तो आपसे पूछा क्या है, अच्छा आपसे अनुपात ही पूछा है किस रेशियो में, तो आपका ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है मिश्रण को लागत मूल्य पर बेचकर बीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए दूध में किस अनुपात में पानी मिलाना होगा। तो दूध में किस अनुपात में पानी मिलाना होगा, ठीक है, तो दूध और पानी का अनुपात, तो देखें।
लागत मूल्य पे बेचकर 20% का लाभ है, तो हमने मान लिया कि जो दूध है हमने एक सौ बीस रुपये लीटर खरीदा, ठीक है, और पानी को क्या किया, जीरो रुपये पर लीटर के हिसाब से खरीदा, ठीक है। अब यहाँ पे देखें कितने में बेचें, तो आप जब इसको निकालेंगे, यहाँ पे सीपी निकालेंगे ना तो ये हंड्रेड आएगा, कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, आप सॉल्व करके देख लीजिए तो यही आएगा, CP into multiplying factor equal to SP. तो सीपी अगर आपका निकालना है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर बीस परसेंट है तो एक सौ बीस बटे में हंड्रेड, और एसपी आपका दिया है कितना, एक सौ बीस में ही बेचना है क्योंकि लागत मूल्य पे ही बेचना है, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस आपकी एक सौ बीस रहेगी, तो ये देखिए कट गया, तो सीपी कितना आ गया, हंड्रेड ही तो आएगा, तो इसलिए सोचना नहीं है। अब यहाँ पे देखिए इसको माइनस करेंगे तो इधर हो गया हंड्रेड, इसमें से इसको माइनस करेंगे वन ट्वेंटी में हंड्रेड माइनस करेंगे तो कितना रहेगा ट्वेंटी, तो एक क्वांटिटी का रेशियो देता है क्योंकि ये सीपी है। तो अब यहाँ से कितना आ जाएगा, बीस पंजे सौ, बीस एक कम बीस, तो यानी फाइव रेशियो वन हो जाएगा, यानी अगर पाँच लीटर दूध है तो उसमें एक लीटर पानी मिलाना पड़ेगा। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे बिल्कुल आप। तो इस तरह से मैंने आपको टाइप नंबर एट कवर करा दिया है और I hope आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो आप एक thanks का कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए ठीक है, आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। Okay, thanks for watching.